नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Ankit Inspires India पर। मैं हूं ankit avasthi, आप हैं मेरे साथ में एक ऐसे सेशन का चर्चा करने के लिए जो कि बहुत डिमांड में हमारे साथ लंबे समय से बना हुआ है। हमारे कमेंट्स बॉक्स में कुछ बच्चे निरंतर एक मैसेज डाल रहे हैं कि सर waqf board के ऊपर हमारे लिए कोई सेशन लेकर आइए। हम सोच रहे थे कि किसी दिन ये सुर्खी में होगा तो उस दिन सबको पता होगा, इसलिए लाना आसान होगा। तो मौका और दस्तूर आज दोनों हैं, इसी कारण हम आपके सामने waqf board के ऊपर एक सेशन लेकर आए हैं। सेशन है क्योंकि अक्सर लोगों के अंदर एक बहुत बड़ी क्यूरोसिटी छिपी है इस बात को लेकर के कि waqf board के पास संपत्ति कितनी है, कितनी लैंड होल्डिंग है, कितनी जमीन है, कितना इनके पास असेट है, चल मूवेबल और इमूवेबल कितना क्या कुछ है। आज के सेशन में हम सब कुछ कवर करने का प्रयास करेंगे, इंक्लूडिंग इसकी हिस्ट्री क्या है, कब से है, किस तरह से यह कहा जाता है कि waqf board ने अगर किसी जमीन पर एक बार क्लेम कर दिया कि ये उसकी है तो फिर ये उसकी हो गई। इवन उस आदमी ने जो उस पर निवास कर रहा है उसके पास में उसको प्रूव करना पड़ेगा उस व्यक्ति को कि ये उसकी ही जमीन है, waqf board को प्रूव नहीं करना है। इंक्लूडिंग this court तक में आप इस चीज को चैलेंज नहीं कर सकते। तो कौन से वो कानून है जिसको लेकर के फिलहाल संसद में यह बात चली गई है, किसने संसद के अंदर बिल पास, बिल के लिए अभी मामला चल रहा है। बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी होने वाली है और यह मामला बहुत बड़ा मामला, एक बड़े मामलों में से एक है। तो चलिए सिलसिलेवार तरीके से पहले मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रो दे देता हूं, फिर इसकी डिटेल स्टडी हम लोग आपके सामने करेंगे। ठीक है, एक बड़ा कॉमन सा नाम है waqf board. इसमें जो शब्द है ना वक्फ, असल में वक्फ है क्या, एक आसान शब्द में कह दूं शुरुआत में तो समझो कि दान किया हुआ। अब ये दान किया हुआ क्या है उसको हम डिटेल में आगे चलेंगे। ठीक है, दान की हुई जो चीजें हैं उनको सुनने में एक बार के लिए दान किया हुआ शब्द ऐसा लगता है कि अच्छा दान की बात है इसलिए थोड़ा साइड में हटाते हैं। इसमें आपको कब्जा, दान किया हुआ, जबरन क्लेम किया हुआ, पाकिस्तानियों की जमीन वगैरह सब शामिल हैं इसके अंदर। फिलहाल के लिए आप इस पर फोकस करिए कि देश के अंदर अगर तीन सबसे बड़े लैंड होल्डर्स काउंट किए जाएं कि किस किस के पास सबसे ज्यादा जमीनें हैं, तो उसमें भारतीय सेना के पास भारत में सबसे ज्यादा जमीन है, उसके बाद में भारतीय रेलवे के पास, और तीसरी सबसे बड़ी जो लैंड होल्डर है इंडिया के अंदर that is waqf board. अब आप इससे अंदाजा लगा लीजिए, रेलवे आपको पूरे देश में पटरी बिछा के दिखाई देता है, भारतीय सेना के आपको मैक्सिमम जगह पर जहां भी आप देखते हैं या तो सेना का हेडक्वार्टर है या फिर कहीं ना कहीं सेना के कैंटोनमेंट है, उन सबको आप देखते हैं। तीसरी सबसे बड़ी जमीन जिसके पास है that is waqf board. ठीक है, अच्छा, अब इसकी चर्चा आज हो क्यों रही है? राज्यसभा के अंदर एक प्राइवेट मेंबर बिल आया है। ये प्राइवेट मेंबर बिल क्या होता है ये भी मैं बताऊंगा, पब्लिक बिल क्या होता है, प्राइवेट मेंबर बिल क्या होता है, और प्राइवेट मेंबर बिल के कारण यह मामला, और ये कौन लेकर आए हैं तो बीजेपी के एक एमपी हैं जिनके द्वारा रिपील करने के लिए, रिपील मतलब कि हटा दो इसको, किसको हटा दो, वक्फ एक्ट को हटा दो। तो उन्होंने एक बिल इंट्रोड्यूस किया है that is repeal Waqf act. तो बीजेपी के एमपी हैं, फिर वो प्राइवेट बिल क्यों लेकर आए ये भी हम बताएंगे, सारी बातें आपको बताएंगे। वक्फ बोर्डों को निरस्त करने के लिए संसद, संसद के अंदर विधेयक आ चुका है।
अब इस विधेयक पर बहस होगी, पास होगा नहीं होगा, ये सब आगे का प्रोसीजर है। विधेयक टेबल आ रहा है। ठीक है साहब, यहां तक जानकारी समझ में आ गई। इसी वजह से ट्वीट्स की भी बाढ़ आ रखी है कि अब waqf board खत्म हो जाएंगे। ठीक है, अब आपको यह सारी जानकारी पता चल गई। इसी बीच में जानकारी से जुड़ी हुई जानकारी मैं आपको हमेशा देता हूं और वो ये है कि यदि आप में से कोई साथी रेलवे के बारे में जानना चाहता है कि भारत के रेलवे का क्या इतिहास है, कितनी जमीन है, क्या कुछ है रेलवे के पास, तो उसका इतिहास जानना हो तो इंडियन रेलवे के ऊपर एक ऑडियो बुक है जिसे आप, जिन्होंने मेरे कहने पर Kukufm डाउनलोड कर लिया है वो जाकर आज ही सुन लीजिएगा, और जिन्होंने नहीं किया है उनके लिए मैंने लिंक कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। अब जो नहीं जानते Kukufm क्या है, तो ये एक ऑडियो बुक प्लेटफॉर्म है जहां पर 15 लाख से ज्यादा एक्टिव हिंदी सब्सक्राइबर्स डेली अपने मनपसंद का कोई ना कोई किताब सुन रहे हैं और सुनने के लिए यहां पर यह बहुत ही बेहतरीन प्लेटफॉर्म उपलब्ध है। यहां पर करना क्या है, डिस्क्रिप्शन या कमेंट बॉक्स में दिए गए लिंक पर जाइए, वहां से आप अपने लिए Kukufm डाउनलोड करिए, अपने अकाउंट को अपने हिसाब से मैनेज करिए और जाकर के एंट्री कर जाइए और वहां पर अपनी पसंद की किताबें सुनिए। पसंद आता है तो उनके नोट्स भी ऑनलाइन बना सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। वॉक करते समय, जॉग करते समय, स्लीपर टाइमर के साथ भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। ये सुनने का प्लेटफॉर्म है। बहुत ही नॉमिनल कीमत पर आपको 10,000 ऑडियो बुक्स एक महीने के लिए सुनने को मिलती हैं मात्र 99 रुपीस में, और अगर आप मेरा कूपन कोड ankit50 यूज करते हैं तो मात्र 49 में आपको उपलब्ध होती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज के समाचार की। समाचार है कि राज्यसभा में शुक्रवार को waqf board अधिनियम 1995 को निरस्त करने के संबंध में एक निजी विधेयक पेश किया गया है। सवाल में एक जो बड़ा पॉइंट निकल कर आता है वो ये है कि यह निजी विधेयक होता क्या है। तो पहले हम आसान भाषा में समझ लेते हैं, फिर हम थोड़ा आगे बढ़ेंगे। और यह बड़ा प्रश्न है कि जब सांसद बीजेपी के हैं तो फिर इसको निजी बिल क्यों कहा जा रहा है। तो देखिए, हमारी जो संसद है ना, ये प्रोसीडिंग है, पहले मैं लेकिन आपको एक बार बेसिक अंतर समझा देता हूं, फिर आगे बढ़ेंगे। अपनी जो संसद है इसके अंदर दो हाउसेज हैं। संसद असल में इंडियन पॉलिटी की भाषा में अगर आप बात करें तो संसद तीन चीजों से मिलकर बनती है, लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट। फिलहाल हम हाउसेज की बात करते हैं। हाउसेज लोकसभा और राज्यसभा में आपने कई बार देखा होगा सांसद से कुछ एमपीज खड़े होकर सवाल पूछ रहे होते हैं और सरकार की तरफ से कोई मंत्री उनके जवाब दे रहे होते हैं। अगर आपने ये प्रक्रिया नोटिस की है संसदीय कार्यवाही में तो समझना थोड़ा आसान होगा। देखिए क्या होता है ना, संसद में कोई भी बात प्रस्ताव के तरीके से लाई जाती है। आसान रूप से और कर लें तो समझिए, जैसे अपने घर के अंदर सबके घर, घर के सदस्य जब रहते हैं, आपने अपनी तरफ से प्रस्ताव रखा कि भाई इस बार छुट्टी मनाने यहां चलेंगे, या ये मूवी देखने चलेंगे, या ये खाना है आज हमें, ये एक प्रस्ताव है आपका। संसद में ऐसे लाया नहीं जाता तो पेपर पर लाया जाता है। ठीक है, तो प्रस्ताव बिल्कुल सदन की तरह, घर की तरह ही समझिए कि वहां पर लाया जाता है।
अब प्रस्ताव लाकर लेकर कौन आया? अब जैसे अपन अपने घर की बात करें, अगर हमारे पेरेंट्स की तरफ से कोई प्रस्ताव लेकर आया हो, जैसे पापा ने ही कह दिया कि यार आज ना ये खाने का मन है, तो इस प्रस्ताव के पिटने के चांसेस कम हैं। क्यों? पापा पावर में हैं, घर के बड़े हैं, उनकी बात पिटना मुश्किल है। अगर कोई उन्हीं की बात नहीं माना, पापा ने कह दिया कि आज यहां चलना है, उनकी बात पिटना मुश्किल है, माना जाएगा क्योंकि पापा पावर में है। सरकार में भी ऐसा होता है, सदन में भी ऐसा होता है। सदन में क्या होता है? सत्ता पक्ष और विपक्ष। सामान्यतया यह होता है कि सत्ता पक्ष अगर कोई बिल लेकर आ रहा है तो वह पास हो ही जाएगा क्योंकि वो मेजॉरिटी में है। अब सत्ता पक्ष में भी अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर यानी कि मंत्रिपरिषद का कोई व्यक्ति लेकर के आ रहा है तो उस बिल के पास होने की प्रबल संभावनाएं हैं। अगर ऐसा बिल या ऐसा प्रस्ताव जो मंत्री परिषद के सदस्य के द्वारा लाया जाता हो, यानी सरकार खुद लेकर आती हो, तो उसे गवर्नमेंट बिल कहा जाता है, ठीक है। और अगर सरकार में कोई सदस्य नहीं है, सरकार का सदस्य नहीं है लेकिन सरकारी पार्टी से है, या जैसे मान लीजिए फिलहाल बीजेपी बहुमत में है, एनडीए बहुमत में है केंद्र में, लेकिन जिस व्यक्ति के द्वारा बिल लाया गया वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का हिस्सा नहीं है, वो मंत्री नहीं है, मंत्री परिषद का हिस्सा नहीं है, उसके द्वारा बिल लाया गया या फिर अपोजिशन के द्वारा बिल लाया गया, दोनों ही स्थितियों में बिल प्राइवेट मेंबर बिल कहलाता है। तो संभव है अब आपको आसान भाषा में प्राइवेट मेंबर बिल और पब्लिक बिल दोनों का अंतर समझ में आ गया। यह बात इसलिए समझा रहा हूं सो that अब आप इस मामले को गंभीरता से ले सकें। अगर आपको यह समझना हो कि फिलहाल जो बिल लेकर आए हैं वो सांसद कौन सी पार्टी से हैं, तो वो बीजेपी से हैं। तो इसको ऐसे समझते हैं कि यदि बीजेपी से सांसद हैं वो, और अगर बीजेपी से सांसद होने के नाम पर बिल लेकर आए हैं, टेक्निकली उसे गवर्नमेंट बिल या पब्लिक बिल बोलना चाहिए था, लेकिन क्यों नहीं बोल रहे हैं? क्योंकि वो प्राइवेट मेंबर सरकारी सदस्य नहीं है, अभी मेंबर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के नहीं है, इसलिए आप उसे प्राइवेट मेंबर बिल में काउंट कर रहे हैं। तो आसान भाषा में यह समझ में आ गया होगा। हम वापस लौटते हैं। तो आप यहां पर हरनाथ सिंह यादव जी को देखते हैं, उनका यह वीडियो हम चला के आपको दिखा रहे हैं। इन्होंने राज्यसभा में अपने द्वारा एक प्रस्ताव पेश करने की इजाजत मांगी, प्रस्तुत करने की इजाजत मांगी, इंट्रोड्यूस करने की। अब प्रस्ताव जब आता है ना तो कई चरणों में आता है। पहले प्रस्ताव प्रस्तुत किया जाएगा, उस पर विचार विमर्श होगा, प्रस्ताव विचार विमर्श के बाद फिर उस पर वोटिंग वगैरह होगी, है ना। तो यहां पर ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं हरनाथ सिंह यादव जी, ये राज्यसभा सांसद हैं। इनके द्वारा राज्यसभा जिसे उच्च सदन कहा जाता है, वहां पर प्रस्ताव प्रस्तुत करने की इजाजत मांगी गई।
महोदय, waqf बोर्ड अधिनियम उन्नीस सौ पचानवे समाज में द्वेष और नफरत पैदा करता है, अपनी असीमित ताकत का दुरुपयोग करता है, समाज के एकता और सद्भाव को विभाजित करता है, अपने असीमित अधिकारों की ताकत के आधार पर सरकारी या निजी संपत्तियों तथा महत्वपूर्ण तरीके से कब्जा करता है।
अब इसको ऐसे समझिए, आप अपने घर में हैं, अपने घर में छोटे बच्चे भी हैं, छोटे बच्चे बड़ों से थोड़ा सा लिहाज रखते हैं, वो पूछने से पहले डरते हैं, क्या पापा का मूड कैसा है, पूछ लें क्या कि आज हमें ये खाने का मन हो रहा है, हमें ये घूमने का मन हो रहा है, हमें बाहर खेलने का मन हो रहा है। तो ये पूछने की जो प्रक्रिया है ये भी बड़ा फॉर्मल अंदाज में होती है।
यह विधेयक वक्फ बोर्ड की कृत्यों के खिलाफ ठोस तथ्यों को अलग जाने से रोकता है।
मम्मी से पहले पूछा जाता है कि आज मूड ठीक है, पूछ लें। तो यानी कि आप अपनी बात को पूछने से पहले भी एक स्टेप लेते हैं। आसान रूप से समझिए कि प्रस्ताव भी ऐसे लाया जाता है। अगर कोई प्राइवेट मेंबर बिल आ रहा है तो पहले परमिशन ली जाती है, सर मैं बिल पेश कर सकता हूं क्या?
एक सेकंड, मुझे दोबारा
बिल बिल प्रस्तुत कर सकता हूं क्या?
माननीय सभापति जी, मैं आपका हृदय से अभिनंदन करता हूँ कि जो आपने मुझे सामने मेरा उन्नीस सौ पचानवे को लेखित कार्य निजी सदस्य विधेयक पुनः स्थापित करने के अनुबंध मामले का पारित करा।
तो अगर परमिशन मिल गई कि हां अलाउड है, प्रस्तुत करिए, तो प्रस्तुत करने की परमिशन इनको मिल गई है। बावन सांसदों ने इनके पक्ष में और बत्तीस सांसदों ने इनके विपक्ष में वोट दिया है, यानी कि अब ये अपनी बात रख पाएंगे, अब इस विषय पर चर्चा हो पाएगी।
महोदय, waqf board अधिनियम उन्नीस सौ पचानवे समाज में द्वेष और नफरत पैदा करता है।
अच्छा ठीक है साहब, आपने ऐसी क्या बात रखी जिस पर चर्चा होनी चाहिए? तो इन्होंने इंट्रोडक्टरी स्टेज पर अपनी बातें रखते हुए कुछ बातें उठाई। क्या बातें उठाई? इन्हें ऐतराज है वक्फ एक्ट 1995 से। इसमें इन्होंने क्या कहा? इन्होंने यह कहा, हरनाथ सिंह यादव जी नाम है इनका, इन्होंने कहा कि उन्नीस सौ पचानवे का जो waqf board एक्ट है इससे देश में असमानता फैली हुई है, बड़े स्तर पर धर्मांतरण का खेल भी इसी की आड़ में चल रहा है, लोग धर्म परिवर्तन waqf board के इस एक्ट के आड़ में कर रहे हैं। बोले ऐसा क्या हुआ? तो देखिए, आपको यदि ज्ञात हो तो जब देश का विभाजन हुआ, आपको पता होगा देश का विभाजन धर्म के आधार पर हुआ था। मुस्लिम लीग की मंशा थी कि मुस्लिमों के लिए एक अलग देश बने और उस अलग देश का नाम पाकिस्तान हुआ और एक अलग देश बन गया। ठीक है साहब, अब जो देश के अंदर ऑलरेडी मुस्लिम रह रहे थे, ऐसा तो नहीं था कि आज जहां पाकिस्तान है उसी क्षेत्र में सारे मुस्लिम रहते हों, ऐसा भी नहीं था जैसे आज जहां बांग्लादेश है उसी क्षेत्र में सारे मुस्लिम रहते हों। मुस्लिम जैसे आज भी हमारे पूरे देश के मध्य में भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी शहर में स्थित हैं, ऐसे उस समय भी हुआ करते थे। Majority of them are situated in वर्तमान पाकिस्तान और बांग्लादेश, ठीक है, लेकिन बाकी सारे देश में कहीं ना कहीं तो मुस्लिम थे, और जब मुस्लिम थे तो उनकी अपनी जमीनें भी होंगी। जैसे मुगल काल में बहुत बड़ा क्षेत्र मुस्लिमों का या फिर जहां शासन रहा उसमें दिल्ली भी है, आगरा भी है, ये प्रमुख क्षेत्र रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में आगरा तो अभी हिंदुस्तान में है, पाकिस्तान में तो है नहीं। ऐसी स्थिति में यहां से वहां मुस्लिम शिफ्ट करके चले गए। क्लियर? इंडिया से कई मुस्लिम यहां से पलायन करके उधर गए और कई मुस्लिम अपने क्षेत्रों में यहीं रुके रह गए। जो लोग भारत छोड़कर चले गए उनकी संपत्ति का क्या हुआ? भाई जब पाकिस्तान छोड़कर कोई यहां आया तो पाकिस्तान में से जो हिंदू छोड़कर इंडिया आया उसकी संपत्ति का क्या हुआ? यह सेम सवाल भी पूछ सकते हैं। वो सब, वो जगह तो किसके पास चली गई? पाकिस्तान सरकार के पास। यहां जो जगह छोड़कर गए वो कहां गई? वो आ गई इंडियन गवर्नमेंट के पास। और असल मायने में वो इंडियन गवर्नमेंट का जो नुमाइंदा था that is waqf board, कि पाकिस्तान जो लोग चले गए जमीन छोड़कर के, वो जमीन अब किसकी हो गई? waqf board की हो गई। तो पहले तो ये चीज आपको यहां तक समझ में आनी चाहिए। असल मायने में इंडिया में waqf board बनाने का एजेंडा यही था। यह किसने समझाया है? हरनाथ सिंह जी के द्वारा कही गई बात है। दूसरा, इसमें इन्होंने यह कहा कि ये जो संस्था बनी waqf board के नाम से, उन्नीस सौ चौवन में कांग्रेस ने कानूनन इसे मान्यता दे दी।
जिसकी संपत्ति उस वक्त भारत से गए मुस्लिमों की थी, उसमें से 90 परसेंट संपत्ति वक्फ की हो गई। उन्नीस में कांग्रेस सरकार ने एक waqf board act 1995 बनाया। इस waqf board एक्ट ने कुल सात लोग होंगे, जिसमें से पाँच बोर्ड मेंबर होंगे या पाँच मेंबर होंगे, एक सर्वेयर होगा और एक कार्य अधिकारी होगा, जो सभी की सभी सातों की सातों लोग मुस्लिम होंगे। यानी कि यहाँ पर जो बात आई that is वो 1995 पर आ गई, 84 से 54 से 95 पर आप लीड करके पहुँच गए। अर्थात यहाँ पर ये जो बातें हैं ये सब हरनाथ सिंह जी के द्वारा कही गई बातें हैं। इनका कहना है कि ये जो सात सदस्यीय बोर्ड बनता है वक्फ के अंदर, इसमें मेंबर, सर्वेयर और कार्याधिकारी, यदि किसी भी संपत्ति को अगर ये बोल दें कि यह संपत्ति उनकी है, तो बोर्ड को यह साबित करने की जरूरत नहीं है कि यह संपत्ति बोर्ड की है, जबकि उस पर जो रह रहा व्यक्ति है उसे यह साबित करना पड़ेगा कि यह संपत्ति उसकी नहीं है। अब यह बड़ा इंटरेस्टिंग है। मान लीजिए आज आप जिस घर में रह रहे हैं, अचानक आपके पास एक सर्वेयर का या कार्याधिकारी का waqf board की तरफ से पैगाम आता है कि जिस जमीन पर आप रह रहे हैं यह waqf board की है। अब आप क्या कीजिएगा? आपकी जमीन अचानक waqf board की जमीन हो गई, अब आप क्या कीजिएगा? तो आप कहेंगे कि सर ये बोर्ड, ये जमीन मेरी है, आप किसको कैसे क्लेम कर सकते हैं? आप उल्टा सवाल करेंगे ना कि आप कैसे क्लेम कर सकते हैं। तो 1995 का कानून इन्हें इतनी ताकत दे चुका है waqf board को कि ये जिस जमीन पर खुद क्लेम कर देंगे कि ये जमीन उनकी है, तो ये मानना पड़ेगा कि ये जमीन उनकी है। और ऐसी स्थिति में आपको उनसे पूछने का हक नहीं है, आपको खुद से ये प्रोड्यूस करने हैं डॉक्यूमेंट्स कि देखिए ये मेरे जमीन के कागज हैं जिनमें लिखा है कि ये जमीन मेरी है। संभवतः अब आपको ये दो पक्ष समझ में आ गए हो, कौन सा पक्ष क्या है। waqf board कहता है कि जमीन उसकी है तो उसकी है, आपके पास अगर कोई डॉक्यूमेंट है जो प्रूव करता है कि ये आपकी है तो बताइए, अदरवाइज जमीन से हाथ धो दीजिए। यह बात किसने उठाई है? हरनाथ सिंह यादव जी ने उस कानून की कमी को उजागर करते हुए बताई है। इंटरेस्टिंगली अगर आपको ऐसा लगता है कि मैं यहां पर बहुत समय से रह रहा हूं तो मुझे इस जमीन का हक होना चाहिए, आप अगर कोर्ट में जाएँगे तो waqf board के खिलाफ आप कोर्ट नहीं जा सकते। यह पावर भी कानून ने 1995 में waqf board को दे दिया, यानी कोर्ट से ऊपर waqf board है कि उसने कह दिया कि ये उसकी जमीन है तो उसकी है। यहां पर यह सारी बातें हैं। तो इसका मतलब यह हुआ, हरनाथ सिंह जी का कहना है कि किसी भी अदालत में जब किसी चीज को चुनौती नहीं दी जा सकती तो हम कैसे कह सकते हैं कि हमारे देश में रूल ऑफ लॉ है। यदि कोई संस्था ऐसी है जो न्यायपालिका से ऊपर है, न्यायपालिका ना उच्च न्याय उच्च पालिका में ना, ना न्याय सुप्रीम उच्चतम न्यायालय में, कहीं पर भी अगर चर्चा नहीं की जा सकती, इसका मतलब तो यह मामला गड़बड़ है। यह मामला इन्होंने इस तरह से उठाया। फिर इन्होंने इसी बात को समझाते हुए दो उदाहरण भी पेश किए और कहा कि केरल, दो स्थितियां इन्होंने बताई, एक तमिलनाडु की और एक महाराष्ट्र की। इन्होंने बताया कि आज से कुछ समय पूर्व तमिलनाडु के अंदर त्रिची नामक जिले में एक गांव है जहां लगभग डेढ़ हजार की आबादी है और वहां पर कुल मिलाकर सात या आठ घर मुस्लिमों के हैं। ठीक है साहब, पड़ोस में ही एक शंकर जी का मंदिर भी है जो कि डेढ़ हजार वर्ष पुराना है। WAQF Board ने उस गांव की संपत्ति पर अपना दावा ठोक दिया और कहा कि सभी को इसे खाली करना है। कलेक्टर की तरफ से नोटिस आ गया कि इसे खाली करिए, लेकिन जब लोग थक हार गए, उन्हें कोई भी ऑप्शन नहीं मिला, तो उन्हें एक ऑप्शन दिया गया कि यदि आप मुस्लिम धर्म स्वीकार कर लेते हैं तो यह जमीन जिस पर आप रह रहे हैं, यह जमीन एज it is आपके पास रह जाएगी। अब आप विचार कीजिए, वक्फ ने पहले किसी जमीन को अपना बताया कि यह जमीन उसकी है, वहां रह रहे व्यक्तियों के पास में जमीन कोर्ट में जाने का कोई ऑप्शन नहीं है। ऑप्शन नहीं है तो ऐसी स्थिति में वो व्यक्ति क्या करेगा? वो व्यक्ति अंत में हारकर अपने जमीन से हाथ छोड़ने के स्थान पर वो इनके साथ समझौता करके कहता है कि चलिए हम इस्लाम कबूल कर लेते हैं। ये उन्होंने उदाहरण दिया हरनाथ सिंह यादव जी के द्वारा। दूसरा उदाहरण इन्होंने कौन सा दिया कि महाराष्ट्र के सोलापुर जिले में भी एक ऐसी ही घटना हुई जहां ढाई सौ के करीब अनुसूचित वर्ग के लोग रहते हैं। उन्हें भी एक दिन ऐसा ही नोटिस आता है कि जमीन खाली कर दीजिए। वो जहां रह रहे थे वो जमीन WAQF Board की है। वो भी सब जगह दर दर भटकने के बाद जब कोई सॉल्यूशन नहीं ढूंढ पाए तो उनसे कहा गया कि इस्लाम धर्म अपना लो और आपका काम हो जाएगा। चलिए साहब, ये दो स्थितियां बड़ी विकट हो गई। अब दोनों स्थितियों को इन्होंने आधार बनाया कि इस प्रकार से इस्लाम जबरदस्ती अपनवाया जा रहा है। अब आप पूछेंगे कि ये सात आठ मुस्लिम घरों का क्या लॉजिक है? लॉजिक ये है कि जो वक्फ है उसका जब मैं आपको इतिहास बताऊंगा तो आप जानेंगे कि यह जमीन वो है जो मुस्लिमों के द्वारा डोनेट की जाती होगी। तो यहां इस बात को बताने का आधार यह है कि सात आठ लोगों ने मिलकर ऐसी कितनी जमीन डोनेट कर दी जो 1500 साल पुराना मंदिर भी उस जमीन पर शामिल हो गया। एक गांव में 1500 लोग रहते हैं, सात आठ मुस्लिम है, क्या पूरा गांव उन्होंने बसा दिया? यह बात इस प्रकार से रीजनिंग के साथ कही गई है। ठीक है, तो अब थोड़ा सा मैं आपको WAQF Board के बारे में डिटेल से और ऐतिहासिकता में और कितनी जमीन इनके पास है वो बता देता हूं। अच्छा, एक चीज मैं आप सबसे गुजारिश करूंगा, देखिए आप लोगों के लिए हम लोग इतनी मेहनत करके इतना कंटेंट इकट्ठा करके लेके आते हैं, आपसे बस एक पल की अपेक्षा यह होती है कि आप सेशन के मध्य में रुककर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। राइट हैंड साइड पर सब्सक्राइब का ऑप्शन है। हमारे 70% व्यूअर्स, ये हमें यूट्यूब की एल्गोरिदम बताती है, 70% व्यूअर्स ऐसे हैं जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है। अरे भैया, आपका कोई चार्ज नहीं लगता है, आप उसे क्लिक करेंगे वो सब्सक्राइब हो जाएगा। इससे हमें हौसला मिलता है, हमारी सूचना आप तक तुरंत पहुंचती है और यही इसी मोटिवेशन के चलते आपके साथ जुड़े रहते हैं। तो कृपया समय निकालिए और राइट हैंड क्लिक पर सब्सक्राइब का ऑप्शन दबा दीजिए। आपके वीडियो के राइट में या नीचे आ रहा होगा, उसे क्लिक कर दीजिए, ठीक है, उसका कोई चार्ज नहीं है। आगे बढ़ते हैं तो अब waqf board के बारे में जानते हैं। जैसे कि आप सब में क्यूरोसिटी पनपी जमीन को लेकर, तो जमीन से ही शुरू करते हैं। जैसा मैंने आपसे कहा, largest land holders of India की अगर बात की जाए, सबसे ज्यादा सेना के पास जगह है, होनी भी चाहिए क्योंकि सेना के पास देश की रक्षा के लिए बहुत सारा काम है। रेलवे के पास भी है क्योंकि पटरियां बिछानी है, गोडाउन्स बनाने हैं, जो सेकंड लार्जेस्ट। थर्ड जगह जो है वो वक्फ के पास है। वक्फ के पास तेलंगाना इटसेल्फ में सतहत्तर हजार एकड़ जमीन है, आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं। अब इस बात पर कई बार कई तरह की न्यूज ऑलरेडी छपी है, जैसे सितंबर 22 में छपी हुई खबर आप देखते हैं कि waqf board अपने आप में लोगों की प्रॉपर्टी छीनने का कोई टूल तो नहीं है, हिंदू से उनकी जमीन छीनने का कोई तरीका तो नहीं है। इस तरह की भी कई बार खबरें छपती रही हैं। इतना ही नहीं, आप जुलाई 2022 की भी एक खबर देखते हैं जिसमें यह लिखा आया था कि लोग अपने प्रोफेशन को अपनाने के लिए, मतलब इस बारे में बहुत ज्यादा बहस छिड़ गई, सुप्रीम कोर्ट तक भी यह बात गई कि आपके पास जब कोई चीज नहीं आ पा रही है तो फिर उसका कोई लॉजिक क्या है, ठीक है। अच्छा, अब थोड़ा जमीन के बारे में भी जान लीजिए। देखिए, डिफेंस के पास 17.95 लाख एकड़ जमीन है हमारी सेना के पास। रेलवे के पास अगर हम बात करते हैं तो 11.78 लाख एकड़ जमीन है रेलवे के पास। वहीं अगर वक्फ की बात करते हैं तो 8.7 लाख एकड़ भूमि है किसके पास में, सॉरी वक्फ की प्रॉपर्टीज हैं 8.7 लाख वक्फ के पास, और इनकी जो एकड़ में लेंथ है, मतलब जो एरिया है, वो है 9.4 लाख एकड़। अब आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह से इनके पास मतलब 9.5 लाख एकड़ भूमि वक्फ के पास स्थित है। आप इसको ऐसे समझिए। अब आपको इस शब्द की भी थोड़ी जानकारी दे देते हैं। वक्फ का जैसे मैंने आपको शुरुआत में बताया, धार्मिक काम के लिए किया गया कोई भी दान वक्फ कहलाता है। अब यह दान पैसे का भी हो सकता है, संपत्ति का भी हो सकता है। कानूनी शब्दावली की अगर हम बात करें तो इस्लाम को मानने वाले किसी भी इंसान के द्वारा धर्म के लिए किया गया किसी भी तरह का दान वक्फ कहलाता है। अगर आपके पास दान देने के लिए पुस्तकें हैं तो आप वो भी दान करें, वो भी वक्फ कहलाएगा। अगर आपके पास दान देने के लिए गाड़ी है, घर है, बंगला है, आपके पास में शेयर हैं, आपके पास कंपनी के मालिकाना हक है, आप कुछ भी दान करिए, वो सब वक्फ कहलाएगा, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा किसी संपत्ति को अगर लंबे समय तक, अच्छा ये बड़ा बहुत ही मतलब क्रिटिकल पॉइंट है, अगर कोई संपत्ति है जिसको लंबे समय से धर्म के काम के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है तो वो भी वक्फ ही माना जाएगा। पहली चीज, जमीन अगर किसी ने दान दी। दूसरा, जमीन अगर पहले से ही पर्पस ऑफ मतलब रिलीजन के यूज में आ रही है तो भी वक्फ है। तो ये जितनी भी मस्जिद हैं, मजारे हैं, या फिर जितने भी कब्रिस्तान हैं, ये सब की सब वक्फ के अंदर काउंट की जाती हैं, ठीक है। साथ ही साथ जो पाकिस्तान चले गए छोड़ करके मुसलमान, उनकी जमीनें भी वक्फ हैं। तो यहां पर जहां तहां आप जमीन देखते हैं वो वक्फ की जमीन है। यानी इसके अंदर अगर आपको अब यह बात समझ में आ गई तो शैक्षणिक संस्थान हो, मदरसे हो, कब्रिस्तान हो, मस्जिद हो, धर्मशालाएं हो, सरायें हो, जो भी है जो इस्लाम के अंदर है वो सब किसके पास है? वक्फ के पास है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि उस जमीन को वापस कोई नहीं ले सकता, यानी कि मुस्लिम वक्फ कर सकता है, उसकी इस्लाम में आस्था होनी चाहिए और उसका उद्देश्य भी इस्लामिक होना चाहिए, लेकिन वो उसे वापस नहीं ले सकता। तो अर्थात चल संपत्ति, अचल संपत्ति या किसी भी प्रकार का दान वो अपने द्वारा दे सकता है। अब आप पूछेंगे कि ये कब से शुरू हुआ, देश की आजादी के बाद शुरू हुआ या इससे पहले शुरू हुआ? इसका थोड़ा इतिहास जो हम ढूंढ पाए अब हम वो बताते हैं। देखिए, कहते ऐसे हैं कि वक्फ की जो शुरुआत है वो प्रॉफिट मोहम्मद के समय से ही देखी जाती है, मतलब इनिशियल एज में जो कि संस्थापक थे इस्लाम के, उनके समय से ही देखी जाती है। अल हजर यूनिवर्सिटी कायरो और यूनिवर्सिटी ऑफ अल कुरिनकियो मोरक्को के अंदर इसी प्रकार की वक्फ के ऊपर बसी हुई पुरातन इतिहास की संपत्तियों में से एक है, ठीक है। इतिहास के अंदर पता चलता है कि पैगंबर मोहम्मद कहा करते थे कि वक्फ जो है अपने जायदाद में से खैरात में कोई भी जगह अगर कोई व्यक्ति इस तरह से दे, और देखिए इसके पीछे का तर्क जो था पुराने समय में वो ये था कि अगर किसी मुस्लिम को यह लगता है कि उसके द्वारा भी किसी की सहायता करनी चाहिए, वो भी अपने द्वारा कमाई गई संपत्ति में से किसी को मदद पहुंचाए, तो जो बेसहारा है, गरीब है, उसकी मदद हो सके तो मुसलमान अपने जीवन भर में से कुछ दान कर सकता है। और ये दान करने के बाद जो जमीन प्राप्त हुई इस पर कृषि की जा सकती है, उससे लोगों का भला किया जा सकता है, ठीक है। और ये चीजें धीरे धीरे आगे खलीफाओं के पीरियड में बढ़ती रही। भारत में अगर हम वक्फ की जमीन के इतिहास को तलाशने की कोशिश करते हैं तो पता चलता है कि इस्लाम का आमद जब मुसलमानों के समय पर जब यहां इंडिया में हुआ तो फिरोज शाह तुगलक के जमाने में जो लोगों के द्वारा जमीनें वक्फ की गई थी, मुगल काल में उन्हें व्यवस्थित करने का प्रयास किया गया। यानी कि अगर हम इतिहास में देखें तो तुगलक के काल में भी जमीन वक्फ की जाती थी, मुगल काल में इनको व्यवस्थित करने का काम शुरू हुआ। अच्छा, तुगलक ने अपने दौर ए हुकूमत में शिफा खाना खोला तो हकीम और डॉक्टर को बहाल किया, दवाएं दी, तो लोगों के द्वारा लिखित जरिए अपने द्वारा अपनी जमीनें वक्फ कर दी गई कि ठीक है, इस तरह के जो अस्पताल हैं ये चलते रहें, हम इसके लिए अपनी जमीन देना चाहते हैं। ऐसे ही दिल्ली में एक मदरसा है, मदरसा फिरोज शाही, जिसके बारे में कहते हैं कि यह सबसे बेहतरीन मदरसा माना जाता था। इसकी वक्फ, इसको भी जमीन उस समय पर वक्फ की गई ताकि लोग छात्रों को पढ़ाने के लिए अपनी तरफ से मदद कर सकें। बाद में अकबर के समय में इस काम को और बेहतर देखरेख से किया जाना शुरू हुआ, वक्फ और अच्छे से कायम होने शुरू हुए और मुल्क पूरे देश के अंदर वक्फ की व्यवस्था कर दी गई कि जिसे जिस भी तरह से अपनी संपत्ति दान करनी है वो वक्फ कर सकता है। इस्लाम अब अनुयायी को यह बात दे दी गई। ठीक है, यानी एक तरह से यह समझा जाए कि अंग्रेजों के दौर से पहले वक्फ देश की, क्योंकि मध्यकालीन भारत में मैक्सिमम टाइम इस्लाम को मानने वालों का है, तो ऐसी स्थिति में वक्फ का भी काम खूब हुआ। लेकिन आज से लगभग 250 साल पहले जब अंग्रेजों का आगमन यहां हुआ तो अंग्रेजों ने भी वक्फ के काल को आगे बढ़ाया, जैसे चल रहा था वैसे ही चलता रहा। देश के धार्मिक आंदोलनों के अंदर, देश के आजादी के आंदोलनों के अंदर वक्फ के काम चलते रहे। भारत में अगर अंग्रेजी इतिहास की बात करें तो 1810 के अंदर कानून के अंदर वक्फ की जगह पहली बार दिखाई देती है, जहां सरकार के द्वारा काजी संपत्तियों की निगरानी के लिए नियुक्त किए गए। मतलब हम एकदम एंशिएंट से उठ करके, मतलब मध्य के पूर्व से उठते हुए अंत तक आते हैं, और क्या आता है कि सरकार के द्वारा वक्फ की जमीनों की निगरानी के लिए काजी नियुक्त किए गए। मुगल साम्राज्य के पतन के बाद औकाफ की हालत बदतर होने लगी, तो ऐसी स्थिति में, यानी कि ये जो लैंड होल्डिंग्स हैं जो दान में दी गई हैं, इनकी हालत बुरी होने लगी, तो ऐसी स्थिति में एक कानून पारित किया गया 1817 के अंदर। इसी कानून को ध्यान में रखते हुए निगरानी बोर्ड ऑफ रेवेन्यूज और बोर्ड ऑफ कमिश्नर्स के माध्यम से इन जमीनों की निगरानी होने लगी। 1963 का समय आया, पुराने कानूनों को रद्द करते हुए कुछ और कानून बनने लगे। 1890 तक आते हुए चैरिटेबल संपत्तियों को चैरिटेबल एंडाउमेंट एक्ट, कुल मिलाकर यह समझिए कि अब दान में संपत्ति इतनी आ गई कि उसका मैनेजमेंट अपने आप में एक बड़ा टास्क हो गया। जमीन दिखने लग गई कि यार इतनी जमीनें डोनेट कर दी। देखिए, इंसान पैदा होता है मर जाता है, जमीन पैदा होती है बनी रहती है। जमीन दान में आई है तो बढ़ती ही जाएगी, जाएगी कहां, उसको कंज्यूम कौन कर रहा है। ऐसी स्थिति में जमीनें बढ़ने लगी। 1873 में बॉम्बे हाई कोर्ट ने वक्फ अल अलल औलाद, ये क्या है इसको भी थोड़ा सा बता देता हूं। असल में जिसने संपत्ति दान की है उसकी संतानें उसका उपयोग कर पाएं, ऐसा भी बीच में एक प्रोविजन आया, लेकिन इसका लोगों के द्वारा विरोध किया गया कि दान अगर पीढ़ीदर हो गया तो फिर उसका क्या लॉजिक है। एक प्रकार से देश के अंदर ऐसा माहौल बनने लगा कि नहीं, अंग्रेज कहीं ना कहीं कंफ्यूज कर रहे हैं धर्म वर्सेस लॉ के अंदर, यह मामला बिगाड़ रहे हैं। चलिए, ये सब चीजें धीरे धीरे चलती रही। बीच में फिर एक दौर आया 1910 का, जिस समय भारत के मुसलमानों के हाथ में एक मौका आया सर सैयद अली इमाम के नाम पर, जो कानून मंत्री बने ब्रिटेन के अंदर, यानी ब्रिटिशर्स राज में भारत में कानून मंत्री बने।
इन्होंने वक्फ के लिए काफी ज्यादा प्रयास किए कि भाई इसको किसी तरह से चैरिटेबल काम की जमीन है, दुनिया की मदद के लिए आई हुई जमीन है, तो इसको एज इट इज रहने दिया जाए। अंग्रेजों का दौर चलता गया। अंत में 7 मार्च 1913 को मुस्लिम वक्फ वैलिडेटिंग एक्ट दो उन्नीस सौ तेरह पारित हुआ, जो कि अंतिम बार 2013 में संशोधित हुआ है। यानी कि अंग्रेजों के काल का कानून आज तक चला हुआ आ रहा है। ठीक है साहब, आगे बढ़ते हैं साहब। अब तक कितने waqf board हमारे देश में हैं? हमारे देश में अभी फिलहाल 32 waqf board हैं जो एग्जिस्ट करते हैं। भारत सरकार की अगर बात करें तो भारत में waqf board का गठन वक्फ एक्ट उन्नीस सौ चौवन के तहत किया गया है, जिसमें सरकार द्वारा वक्फ के तहत जितने भी संबंधित प्रकार के क्रियाकलाप हैं वो waqf board के अधीन कर दिए गए हैं। अर्थात कानूनी रूप से कानून बना करके उनके अधीन यह सारी चीजें दी जाती हैं। अब आप सोचिए कि देश में अगर मैं एक पीआईबी का आंकड़ा 2 फरवरी 23 का दिखाता हूं तो प्रॉपर्टी ऑफ waqf board की अगर हम बात करें तो आठ लाख पैंसठ हजार छह सौ छियालीस वक्फ की इमूवेबल प्रॉपर्टीज हैं जो वक्फ के पास इस समय हैं। इनका मैनेजमेंट कौन करता है? तो सरकार के द्वारा Waqf assessment management system of India सरकारी तरीके से बनाया हुआ है, जिसमें वक्फ की जमीनें, immovable properties, movable properties, digitalise record, सारी जानकारियां यहां पर मेंशन्ड हैं। अगर इन जानकारियों को हम इमूवेबल प्रॉपर्टीज या इनकी जानकारियों को अगर हम बार में देखें, ग्राफ में देखें, तो सबसे ज्यादा जमीन एग्रीकल्चर में दिखती है, लेकिन उससे भी ज्यादा जमीन ग्रेवयार्ड यानी कब्रिस्तान के अंदर उपयोग में ली जाती है। उसके बाद में मॉस्क में सबसे ज्यादा, उसके बाद दुकानों के रूप में सबसे ज्यादा जमीन का उपयोग किया जाता है। ठीक है, बहुत सारी जगह अगर आप देखें तो हाउसेस के अंदर, दरगाह के अंदर और प्लॉट्स एंड अदर यूजेस के अंदर भी वक्फ की जमीन का उपयोग होता हुआ दिखता है। अब सवाल बनता है कि वक्फ काम कैसे करता है। उम्मीद है अब आपको यह बात समझ में आ गई होगी कि भारत में waqf board उन्नीस सौ चौवन से आया, बत्तीस waqf board देश के अंदर सक्रिय हैं। अब बत्तीस पर नियंत्रण कौन रखता है? तो केंद्र में एक केंद्रीय वक्फ परिषद बनी हुई है जो केंद्र सरकार के अधीन है। वक्फ एक्ट उन्नीस सौ चौवन के तहत ही उसकी स्थापना की गई है, जिसका अध्यक्ष केंद्र सरकार में वक्फ मामलों का मंत्री होता है। जैसे फिलहाल के लिए अगर हम बात करें तो स्मृति ईरानी जी जो हैं वो इस वक्फ मामलों की मंत्री हैं। ठीक है, इस प्रकार से मंत्रालय अलग-अलग लोगों के पास होता है। तो केंद्र सरकार वक्फ मामलों के मंत्री रखती है और इसमें फिलहाल 20 सदस्य हो सकते हैं। इन सदस्यों के अंदर मतलब आ, मदद को मुशरत अल खिदमत कहा जाता है, अर्थात एक प्रयोजन के लिए दी जाने वाली मदद की देखरेख। ओके साहब, उन्नीस सौ चौवन के इस वक्फ एक्ट के अंदर वर्ष उन्नीस सौ पचानवे के अंदर एक नया नियम जोड़ा गया था। यह नियम उन्नीस सौ में कानून के तहत एक जानकारी देते हुए कहा गया कि एक सर्वे कमिश्नर वक्फ घोषित की गई सभी संपत्तियों की जांच करेगा। इसके लिए वो गवाह और कागजातों की भी मदद लेगा। वक्फ का काम देखने वाले इस शख्स को मुतालवी कहा जाता है। ठीक है साहब, अब एक मुतालवी की एंट्री हो गई। वक्फ के पास जो संपत्ति कब्जे के लिए दी गई है वो संपत्ति किसी और को देने का भी अगर अधिकार दिया गया तो वो भी waqf board को दिया गया कि अगर वक्फ को लगता है कि ये जमीन किसी गरीब की मदद के लिए दी जा सकती है या किसी अस्पताल को दी जा सकती है या किसी किसी को निवास के लिए दी जा सकती है तो वक्फ उस जमीन को दे सकता है। लगभग भारत के सभी राज्यों में waqf board की जमीनें हैं, मतलब waqf board है, लेकिन गोवा और पूर्वोत्तर के कुछ छोटे राज्यों में waqf board नहीं है। अब हम बात करें राज्य waqf board की, तो केंद्र के अंदर बीस हो गए, क्योंकि बीस लोग हो गए। राज्य waqf board भी ऐसे ही काम करता है, उसमें भी एक चेयरमैन राज्य सरकार द्वारा मनोनीत कुछ सदस्यों से बना होता, एक चेयरमैन राज्य सरकार के द्वारा मनोनीत कुछ सदस्य, मुस्लिम नेता, विधायक, राजस्थान मतलब जो भी राज्य है उसकी बार काउंसिल के मुस्लिम सदस्य, स्कॉलर और एक लाख से ज्यादा वार्षिक आय वाले वक्फ के मुतालवी जो कि रखरखाव का काम करते हैं उनको शामिल किया जाता है। ठीक है, इस प्रकार से वक्फ अपनी किसी भी संपत्ति को किसी के नाम अगर हस्तांतरित करता है तो उसको करने के लिए दो तिहाई सदस्यों की सहमति आवश्यक होती है। तो देखिए, केंद्रीय वक्फ हो गया, स्टेट के अंदर राज्य वक्फ हो गया, और इस प्रकार से वक्फ के द्वारा देश भर के अंदर जमीनें रखी गई हैं। लेकिन आज की स्थिति क्या है? देखिए, जो परेशानी है वो तो मैंने आपको बता दी कि जमीन पर वक्फ के द्वारा कहा गया कि यह जमीन उसकी है, समझ में आया। अब ये जो वक्फ के नाम पर जो जमीन मिली, इस जमीन पर बहुत ही अनाधिकृत रूप से दुनिया ने ही कब्जा कर लिया। पंजाब हुआ, मध्य प्रदेश हुआ, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु, कर्नाटका, इनमें वक्फ की जमीनों पर लोगों ने जबरन कब्जे जमा लिए और उन कब्जों को छुड़ाने के लिए waqf board के द्वारा समय समय पर प्रयास किया जाता है। उन्हीं प्रयासों में से तमिलनाडु के अंदर एक गांव को खाली कराने के लिए वक्फ का आदेश ही चर्चा का विषय बन गया। वक्फ ने जिस गांव को खाली कराने का आदेश दिया वो हिंदू मेजॉरिटी विलेज था और उस हिंदू मेजॉरिटी विलेज में 1500 साल पुराना एक शिव मंदिर भी था और खाली करने की शर्त के नाम पर उनसे यह कहा गया कि अगर खाली नहीं करना चाहते हो तो इस्लाम अपना लो, क्योंकि ये इस्लाम में ही इस्लाम को दान की जा सकती है। तो यही मामला इन सांसद महोदय के द्वारा राज्यसभा में उठाया भी गया है कि जब पावर उसको आपने जमीन ट्रांसफर करने की दे रखी है तो कोर्ट का इंटरफेरेंस क्यों नहीं है, वो आदमी जो पीड़ित है वो कहां जाएगा। इसलिए उन्नीस सौ पचानवे के अंदर परिवर्तन किया जाए। तो तिरुचिरापल्ली का जो मामला शुरुआत में मैंने आपको बताया, उम्मीद है अब आपको वो समझ में आए। और वो ये जो टेंपल आप देख रहे हैं, ये टेंपल 1500 साल पुराना बताया गया है और इस तरह से कुछ यहां पर डॉक्यूमेंटेशन को हाईलाइट किया गया। ठीक है साहब। अच्छा, एनओसी लाने के नाम पर भी ज़िम्मेदारी गाँव वालों को दी गई कि तुम अगर ज़मीन हस्तांतरित करना चाहते हो तो waqf board के पास जाओ और वहाँ से लिखवा के लाओ कि यह ज़मीन वक्फ की नहीं है। तो लोग ज़मीन बेच नहीं पाए और इस प्रकार से काफ़ी ज़्यादा इस मामले को लेकर के विरोध भी हुआ। फिर राजनीति होने लगी तो पता चला कि इस जगह को डीएम के सरकार के द्वारा ही इस प्रकार से waqf board को दिया गया है। अब जो भी है, लेकिन यह पावर तो एब्सोल्यूट पावर सी हो गई। जब तक न्यायपालिका का इंटरफेरेंस नहीं है तो फिर उस पावर का महत्व क्या है, ठीक है? अच्छा, एक और वाकया हुआ हाल ही के दौर में, और वो क्या था? द्वारका और भेंट द्वारका आपने नाम सुने हो, भगवान कृष्ण की वो जगह जहाँ पर कृष्ण भगवान ने राज किया था। टापुओं पर बसा हुआ शहर है, उनमें से कुछ टापू जलमग्न हो चुके हैं। हाल ही में waqf board के द्वारा वहाँ के दो आइलैंड्स पर भी अपना दावा ठोक दिया गया। इस बात से सरप्राइज़ होते हुए कोर्ट ने सवाल कर लिया कि यह कैसे संभव है भाई, यदि यह ज़मीन भगवान कृष्ण ने अपने राज में काम में लिए, इसको आप लोग कैसे क्लेम कर सकते हो? और इस चक्कर में कोर्ट ने वक्फ के दावे को कैंसिल करते हुए हटा दिया कि आप हटाइए, ये सब बातें फालतू की है, इन्हें मत लाइए। इस प्रकार से वक्फ के द्वारा ना जाने कितने प्रकार की जमीनों को अपना बताने का प्रयास किया जाता है। ठीक है साहब, इंटरेस्टिंग तो तब हुआ जब वक्फ के द्वारा ताजमहल को भी अपनी प्रॉपर्टी बता दिया गया कि ताजमहल भी हमारी प्रॉपर्टी है। लॉजिक क्या लगा दिए कि जब मदरसे, मस्जिद और ये सब हमारे हैं तो वक्फ के अधीन, क्योंकि नियम क्या कहता है कि इस्लाम के काम में उपयोग में आ रही ज़मीन भी वक्फ की होगी। इस आधार पर सुन्नी waqf board ने इस पर अपना क्लेम दर्शा दिया कि साहब ये तो हमारी है। सुन्नी waqf board ने ताजमहल को रिलीजियस प्रॉपर्टी अनाउंस करते हुए और वक्फ की प्रॉपर्टी के नाम पर बता दिया। इस बात से आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया परेशान हुआ। 2010 में वो सुप्रीम कोर्ट पहुँचा और उसमें अपील करी, भाई क्योंकि अभी एएसआई के द्वारा ही मैनेज किया जाता है। बोले साहब अब तो ये जमीन वक्फ ने क्लेम कर दिया, हम क्या करें? सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में स्टे लगा दिया। बोले ठीक है, तुम्हारे कानून में लिखा होगा, अब हम भी सुप्रीम कोर्ट वाले हैं, ऐसा क्या करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा ही लॉजिकल सा सवाल पूछ लिया कि आपके अकॉर्डिंग वक्फ का मतलब यह होता है कि कोई व्यक्ति आपके नाम उस जगह को कर कर गया हो, इस्लाम का अनुयायी हो, उसने अपनी तरफ से वक्फ किया हो, ले आओ शाहजहां का वो कागज ले आओ जिसमें कि वक्फ करते समय उन्होंने डॉक्यूमेंट दिया था कि यह डॉक्यूमेंट है, मैं ताजमहल को वक्फ करता हूँ। अब उनके पास कुछ था नहीं, तो फिर सुप्रीम कोर्ट ने उनकी पिटीशन को खारिज करते हुए कहा कि तुम्हारे पास जब ये चीज नहीं है अब वापस पधारो और यह जगह एएसआई के पास ही रहने दो। कुल मिलाकर के जमीन पर क्लेम करने का जो अंदाज है waqf board का वो बहुत विस्तृत है। तो संभवतया आप में से बहुत सारे लोगों ने जो इतने समय तक हमसे डिमांड की थी वक्फ के बारे में जानकारी लाओ और उससे जुड़े हुए मुद्दे बताओ, हमने थोड़ा सा उसमें जो प्रयास किया है मेहनत से वो आपको काम का लगा हो, तो आपसे गुजारिश है कि इस सेशन को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक साझा करें।
ऑलरेडी अगर चैनल सब्सक्राइब कर लिया है तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। आप में से बहुत सारे लोग वीडियो के अंत में अपनी तरफ से थैंक्स के माध्यम से हमें पैसा या धनराशि भेजते हैं यूट्यूब के माध्यम से, उन्हें हम धन्यवाद लाइव सेशन में नहीं बोल पाते, उसके लिए हम क्षमा प्रार्थी हैं। एक बार में ही सबका बहुत धन्यवाद जो हमें अपनी तरफ से कुछ ना कुछ फंड डोनेशन के रूप में भेज रहे होते हैं। ठीक है साहब, चलिए, तो उम्मीद है अब आपको यह बात समझ में आ गई होगी, ताजमहल का मामला क्लियर हो गया होगा। अब बाकी तो मैंने आपको बता ही दिया, फिलहाल जो मामला है कि बोर्ड में कैसे पहुंचा वो भी मैंने अब आप लोगों को बता दिया है। ठीक है, तो अब जो मामला है वो जब तक कोर्ट में जाएगा आप उसको देखिएगा, और कोर्ट से जब निकल कर आएगा तब हम आपको बता देंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी जैसे हमने आपको Kukufm के बारे में जानकारी दी है, अगर आप में से कोई भी चाहे तो उसे ऑडियो बुक के रूप में सुने और हमारा कूपन कोड ankit50 यूज भी कर सकता है। ठीक है, बाकी आप में से कोई अगर पढ़ने लिखने वाला विद्यार्थी है जो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी पढ़ना चाहता है हमसे, तो हमारा जो दूसरा यूट्यूब चैनल है Apni Pathshala, वहां पे नियमित रूप से हमारी क्लासेस शाम को 5 बजे फ्री ऑफ कॉस्ट चल रही हैं। और अगर आप हमारे साथ में थ्योरी पढ़ना चाहते हैं, history, geography, polity, economy detail में पढ़ना चाहते हैं, तो हमारा फाउंडेशन बैच मात्र 7 दिन के लिए ओपन है Apni Pathshala एप्लीकेशन पर, जो कि गूगल प्ले स्टोर और ऐप स्टोर पर उपलब्ध है। मात्र वन ट्रिपल नाइन में पूरा डिटेल्ड कोर्स हमने पढ़ाया हुआ है। आपका समय शुभ हो, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें और अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस करें। धन्यवाद।